तो फ्रेंड जो आज की वीडियो है वो मुझे तीन दिन लग गए बनाने में, बहुत मेहनत लगी है आज की वीडियो में सीरियसली, क्योंकि आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है बिगिनर्स के लेवल पे भी और एडवांस के लेवल पे भी। चाहे आपको दो दिन हुए गिटार लिए हुए या आप एडवांस लेवल का सीखना चाहते हैं या सीख रहे हैं, आपको कितने साल हो गए होंगे, दो साल, तीन साल, चार साल, पाँच साल हो गए होंगे गिटार सीखते सीखते, या आपने दो दिन पहले गिटार लिया है, ठीक है। मैं आपको क्या बताने आया हूँ, मुझे आज की वीडियो बनाने में मुझे तीन दिन लग गए और बहुत मेहनत करी है आज की वीडियो बनाने में। तो अब मैं बताता हूँ आपको मैंने इस वीडियो में क्या करा है। सबसे पहले जो भी बिगिनर्स लोग होते हैं, ठीक है, जो भी बिगिनर्स लोग होते हैं वो सबसे पहले क्या देखते हैं कि यार गिटार का पहला लेसन क्या होता है, ठीक है, गिटार का पहला लेसन क्या होता है। जो एडवांस लेवल होते हैं, जो एडवांस गिटार सीख रहे होते हैं, वो यूट्यूब से क्या चाहते हैं कि यार मुझे कुछ और आए, नया नया मैं कुछ ना कुछ सीखता रहूं। तो जैसे कि फिंगर स्टाइल हो गई या हमारी हार्ट बीट स्टाइल हो गई, तो इसके ऊपर मैंने बहुत सारी वीडियो बना रखी है, लो से लेके एंड हाई लेवल तक मैंने सारी वीडियो बना रखी है, ठीक है। मैंने हर कोई सी भी ऐसी वीडियो नहीं छोड़ी जिसमें मैंने ये ना पता हो कि यार ये चीज़ कैसे हो रही है, चाहे वो मेरा बार कोड हो, ओपन कोड हो, या मेरा स्ट्रमिंग पैटर्न हो, फिंगर स्टाइल हो, हार्ट बीट स्टाइल हो, कुछ भी चीज़ हो, गिटार को कैसे पकड़ना है। तो इस वीडियो में मैं आपको क्या बताने वाला हूँ, सबसे पहले मैंने क्या करा है, मैं यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर देता हूँ। मैंने इस वीडियो में क्या करा है, मैंने ना जितने भी मेरे जितने भी मैंने चीज़ें आपको सिखा रखी है उसकी मैंने सबकी प्लेलिस्ट बना दी है। प्लेलिस्ट बनाने में मेरे भाई मुझे दो से तीन दिन लग गए। ये देख लीजिए, प्लेलिस्ट मेरी पहले क्रिएट थी बट मैं उस पर काम नहीं कर रहा था, मुझे तीन दिन लग गए मुझे प्लेलिस्ट क्रिएट करने में। एंड हर एक मेरी कितनी वीडियो हो गई यहाँ पे आप देख सकते हैं। जैसे कि मैं अब यूट्यूब ओपन करता हूँ, ठीक है, ये मैंने यूट्यूब ओपन करा, मैं यहाँ पे अपने चैनल में चलता हूँ, your channel में। अब मैं गया यहाँ पे, ठीक है, आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपको शो हो रहा होगा 273 वीडियो हो गई एंड ये वीडियो मैंने डाल दी तो 274 हो गई होंगी या 275 हो गई होंगी या 6 हो गई होंगी। मैं ये नहीं पता कि मैं ये वीडियो कब अपलोड करूँ। देखिए मैंने 400-500 लगभग आप मान सकते हो, राउंड ऑफ में मान सकते हो कि मेरी 500 वीडियो है। मैंने 500 वीडियो, मैंने बहुत सारी वीडियो ऐसी है फिंगर स्टाइल पे बना रखे है, बहुत सारी ऐसे bar chord, strumming pattern, heartbeat style and heartbeat style pattern हो गए, फिंगर स्टाइल हो गई, फिंगर स्टिचिंग हो गई, बिगिनर्स के लिए हो गया, एंड हम स्ट्रमिंग कैसे करें उस पर लेसन हो गया। मैंने बहुत सारी वीडियो बना रखी है, हम हार्ट बीट स्टाइल कैसे प्ले करते हैं एंड हम कोड कैसे प्ले करते हैं, बार कोड कैसे लगाते हैं, हम टैप्स कैसे ढूंढते हैं एंड बहुत सारी चीज़ हो गई। तो वो मेरी ना सारी वीडियो क्या है ना, वो सारी मिक्सअप हो गए। तो मैंने इसमें तीन दिन में क्या करा है, तीन दिन लगा के मैंने इस वीडियो में करा है कि मैंने सबकी मतलब की प्लेलिस्ट बना दी और प्लेलिस्ट से आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। यहाँ पे देखते हैं, अब मैं चलता हूँ, यहाँ पे भी चलते हैं प्लेलिस्ट में, ठीक है, प्लेलिस्ट में चलते हैं।
प्ले लिस्ट में सबसे टॉप पे आपको क्या दिखा रहा है, कोई सा भी नंबर दिखा, दिखा सकता है। यहाँ पे मेरा सबसे पहले मैंने फिंगर स्टाइल की जो सॉरी फिंगर स्टिचिंग एक्सरसाइज, जैसे हमारा गिटार लेसन फर्स्ट हो गया, ये रहा फिंगर। सबसे पहले हम बिगिनर्स क्या करते हैं, गिटार उठाया, सबसे पहले लेसन उनका क्या होता है, फिंगर स्टिचिंग की एक्सरसाइज। वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है बिगिनर्स के लिए, तभी उनकी फिंगर खुलती है और कोड प्ले करते हैं, फिर हम सारे गामा प्ले करते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। फिंगर स्टिचिंग के ऊपर मैंने यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे फिंगर स्टिचिंग पे मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है दो, ठीक है, ये ट्रेंडिंग में थी जो कि अभी मैंने कुछ दिन पहले बनाई है, महीनों पहले बनाई है। फोर्थ फिंगर और the right position finger stitching, एकदम सही तरीका बैक का भी और फ्रंट का भी कि हमें किस तरीके से फिंगर स्टिचिंग करनी होती है। एंड कोड शिफ्टिंग, बहुत सारे लोग मेरे से कहते हैं कि सर कोड शिफ्टिंग कैसे करें। मैंने बहुत सारी वीडियो बना रखी है, ये दो तीन वीडियो है एंड नीचे भी मेरी और भी वीडियो है। बहुत सारे लोग, मैंने दो तीन वीडियो क्यों बना रखे हैं ताकि आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाए, हर तरीके से समझ में आ जाए। मैं हो सकता है मेरे दिमाग, जैसे अब मैं लेसन बना, हो सकता है मेरे माइंड में ये बात, मतलब कि नेक्स्ट लेसन में जो मैंने बनाया उसमें ना बात हुई हो मेरी, ठीक है, जो मैंने इसमें बनाया वो कुछ बातें ऐसी होती है जो मैं भूल गया, वो नेक्स्ट में बना दी। तो ऐसे करते करते मेरी दो चार तीन चार पाँच छः सात आठ दस वीडियो ऐसी मेरी बार कोड पे हो गई। अब मैं चल, जिसकी बार कोड में दिक्कत है, शिफ्टिंग में दिक्कत है, वो ये वाली वीडियो देखिए। And how to change guitar string, जिनके स्ट्रिंग टूट जाते हैं उनके ऊपर मैंने प्ले लिस्ट बना रखी है, देखिए आपको स्क्रीन में शो हो रहा होगा। And how to find tabs, जो बिगिनर्स बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं टैप्स निकालना, उसके ऊपर देखिए मैंने कितनी वीडियो बना रखी है। इसके में कितनी वीडियो पड़ी है, सत्रह वीडियो पड़ी है, देखिए सत्रह वीडियो कम नहीं होती मेरे भाई, बहुत वीडियो होती है सत्रह वीडियो। अगर आपने दो भी अच्छे से देख ली और प्रैक्टिस कर ली ना मेरे भाई, टैप्स निकालना सीख जाओगे, सीरियसली बता रहा हूँ मैंने। लेकिन इतनी वीडियो क्यों बनाई, क्योंकि आपको हर तरीके से पता चल जाए कि यार हमारे टैप से कैसे निकलते हैं। मैं रेगुलर बेसिस पे निकालता रहता हूँ। आप क्या करते हैं, जैसे कि मटर पनीर हो गया, मटर पनीर आपने पता नहीं कितनी दुकानों को खाया होगा, ठीक है, छत्तीस दुकानों को खाया होगा, लेकिन आपने छत्तीस दुकानों का खाकर ही तो पता लगाते हो ना आप कि किसका अच्छा है। ऐसी मेरी वीडियो है, आप जैसे ही खाते रहोगे खाते रहोगे, मतलब कि देखते रहोगे वीडियो, देखते रहोगे देखते रहोगे, तो आपको पता चल जाएगी कि हाँ इस तरीके से वर्क करना होता है, ठीक है। ये हो गया मेरा how to find tabs and motivation video, जैसे कि मैंने इंप्रूवमेंट कैसे करी अपने गिटार में। अब यहाँ पे देख सकते हैं बार कोड गिटार लेसन, आपके बार कोड नहीं लगते, एफ कोड कैसे लगाएं। एंड बहुत सारे लोग होते हैं कि सर मेरे से बार कोड नहीं लगता, तो उसके ऊपर मैंने प्ले लिस्ट बना दी है, इसमें ग्यारह वीडियो पड़ी हैं, ठीक है, बार कोड के ऊपर। मेरे भाई बहुत ही इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग इसमें प्ले लिस्ट बना रखी है मैंने, आप जाके देखो, यहाँ पे देखो किस तरीके से मैंने how to play bar chords five ways your guitar buzzing, how to hold mini F bar chord, बहुत अच्छे अच्छे तरीके से मैंने इसमें बार कोड के लेसन बता रखे हैं। शेप्स ऑफ स्केल बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट, जो बिगिनर्स कहते हैं ना।
कि सर हम सारे गामा पैटर्न किस तरीके से प्ले करें, इसके अंदर वीडियो देखिए कि मैंने इसके कैसे बना रखे शेप्स ऑफ स्केल देखिए, मैंने कितनी सारी नौ वीडियो बना रखी हैं, ठीक है। मैंने मतलब कि तरीके सारे बता रखे हैं मैंने कि इस तरीके से भी निकलेगा, इसलिए मेरी एक ही प्लेलिस्ट में how to find codes, तो कोड्स जो है ना, जैसे कि हमारा चलो यही मान लेते हैं शेप्स ऑफ स्केल हम सारे गामा कैसे बजाए, मैंने आपको ये नौ वीडियो कैसे हो गई, दस वीडियो कैसे हो गई, बीस वीडियो कैसे हो गई, मैंने आपको हर तरीके से बता रखा। अगर मैं एक ही वीडियो बना दूंगा ना तो मेरे भाई कम से कम पाँच घंटे छः घंटे की वीडियो बन जाएगी। इस मारे मैंने तोड़ तोड़ के स्टेप ले लेके स्टेप ले लेके एंड गैप ले लेके मैंने वीडियो बना रखी है। अब यहाँ पे देख सकते हैं how to find scale, मतलब कि किस तरीके से आप सारे गामा प्ले कर सकते हो। इस तरीके से मैं प्ले लिस्ट बना रखी है and strumming pattern guitar lesson, आपको मजा आ रहा होगा सीरियसली, मैंने बहुत ज़्यादा मेहनत लगाई है यार आज के लेसन में। अब देखिए यहाँ पे स्ट्रमिंग पैटर्न गिटार लेसन, जो भी बहुत सारे बिगिनर्स होते हैं, ये है मेरा स्ट्रमिंग पैटर्न, कहाँ चला गया यार ये स्ट्रमिंग पैटर्न गिटार लेसन, इसमें मैंने कितनी उनतीस वीडियो डाल रखी है। देखिए मैंने सारा छांट दिया अपनी वीडियो को कि आप प्लेलिस्ट में जाइए, जो आपको चाहिए वो देख सकते हैं, ठीक है ना। अब मेरे फिंगर स्ट्रमिंग पैटर्न है, स्ट्रमिंग पैटर्न गिटार लेसन की उस गाने में कैसे स्ट्रमिंग आएगी, हम स्ट्रमिंग पैटर्न किस तरीके से ढूंढते हैं, एंड हम कोई सा भी रैंडमली गाना कोई ना कोई प्लेटफॉर्म पे न्यू टी सीरीज पे आ गया, कभी किसी पे आ गया, कभी किसी पे आ गया, हमारा उस उस गाने का स्ट्रमिंग पैटर्न कैसे फाइंड करें, एंड बहुत सारी चीज़ें हैं इस इस प्लेलिस्ट में, बहुत सारी चीज़ें, बैटरी बैटरी भी लो हो गई, एंड आप देखोगे देखिएगा ना बहुत आपको बहुत अच्छा लगेगा एंड बहुत अच्छे तरीके से सीख जाओगे। एंड फिर हमारे क्या आता है गिटार थ्योरी लेसन की, हमारा मेरे भाई गिटार थ्योरी होती क्या है, इसमें भी देख लेते हैं जाके, नो वीडियो पड़ी है, tonic, sub dominate, dominate, relative minor क्या होता है, रिलेटिव मेजर क्या होता है, इसमें सारे थ्योरी के लेसन पड़े हैं। एक सॉन्ग में हमारे कितने कोड लग सकते हैं, कैसे कैसे लग सकते हैं, ये भी आपको बहुत बॉलीवुड गिटार लेसन, इसमें सारे जो भी मैं वैसे सॉन्ग पे तो लाता नहीं, सॉन्ग पे मैं इस मारे लेसन नहीं लाता क्योंकि बहुत सारे चैनल ऐसे हैं कि उन पे किसी प्लेटफॉर्म पे गाना आ गया तो उनकी ही मतलब कि दो घंटे में ही चैनल पे लेसन आ जाता है गिटार लेसन, लेकिन गिटार बजाएं कैसे, कोड कैसे निकाले, टैप से कैसे निकाले, ये कोई नहीं सीखता, मतलब कि ये कोई नहीं सिखाता कि हम स्ट्रमिंग कैसे करें, अच्छे से इम्प्रूवमेंट कैसे करें, स्ट्रमिंग किस तरीके से होती है, इस गाने में क्या स्ट्रमिंग आएगी, इस गाने के टैप से कैसे प्ले होंगे। मैं इन सब पे वीडियो बनाता हूँ, मैं सॉन्ग पे बहुत रेयर वीडियो बनाता हूँ, आपको भी इसमें ज़्यादा वीडियो नहीं मिलेंगी। ये तो मेरी बहुत पुरानी वीडियो है, ये सिक्सटी सेवन है, इसमें भी मैंने पहले गाने में लाता था लेकिन अब मैं बहुत कम लाता हूँ क्योंकि मैं चाहता हूँ कि गिटार बजाना सीख जाइए। गाने तो हर किसी के प्लेटफॉर्म पे एंड हर किसी के छत्तीस लेसन मिल जाएंगे, सौ दो सौ चैनल मिल जाएंगे आपको, जो एक ही गाने का सौ चैनल पे आपको लेसन मिल जाएगा, लेकिन गिटार बजाए कैसे, हार्ट बीट कैसे स्टाइल बजाए, इंप्रूवमेंट कैसे करे, वो नहीं मिलेगा आपको।
गिटार थ्योरी एंड ये ये कैपो थ्योरी हो गई। कैपो थ्योरी एक्चुअली होती क्या है, कैपो हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। बहुत बहुत ज़्यादा मेहनत लगाई यार, तीन दिन लग गए मुझे इसको। How to find key scale and song, हम किसी भी गाने का स्केल कैसे ढूंढे। अब हम टैप्स में गाना निकाल सकते हैं, ठीक है, टैप्स में हम गाना निकालते हैं तो उससे पहले हमें क्या ढूंढना पड़ता है, हमें ढूंढना पड़ता है कि मेरे भाई हमारा स्केल क्या जा रहा है। तो इसमें आप स्केल फाइंड करना सीख सकते हैं। How to hold pick, यार मेरे मेरे भाई गिटार में पिक को कैसे होल्ड करते हैं, जब भी तो हम स्ट्रमिंग करते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग लेसन बना रखा भाई मेरे, बहुत ही ज़्यादा, कि मैं छोटे से लेके एंड बिगिनर्स बिगिनर्स से लेके मैंने एडवांस तक मैंने सारे लेसन बना रखे हैं। अब यहाँ पे देखिए फिंगर स्टाइल गिटार लेसन, इसमें भी दस वीडियो पड़ी है। हिंदी मैशअप जो हमारे दो कोड के ऊपर तीन कोड के ऊपर होते हैं, हिंदी मैशअप हो गया। How to find how to match voice with guitar chords, जो बोलते हैं कि सर मेरी गिटार के साथ वॉइस मैच नहीं होती, वो आप इस प्ले लिस्ट में देख सकते हैं। एंड ये सेकंड लास्ट में देख सकते हैं बिगिनर्स गिटार लेसन, ठीक है। इसमें मैंने ये बेसिक मैंने स्टार्टिंग से चला था कि हमारा पहला लेसन क्या होता है, दूसरा क्या होता है, आप ये वाले प्ले लिस्ट देख सकते हैं। एंड हार्ट बीट स्टाइल नीचे मैंने सारे लेसन बना रखे हैं। अब इसको बंद कर देते हैं, स्क्रीन रिकॉर्डिंग को बंद हो गई। तो इसको आप अच्छे तरीके से देखिए, मैंने बहुत ज़्यादा मेहनत लगाई है यार इस प्लेलिस्ट को बनाने में। एंड वीडियो छाटने में 500 वीडियो किस प्लेलिस्ट में जाएगी, कैसे जाएगी, कौन सा आपके लिए अच्छा रहेगी प्लेलिस्ट, वो मैंने सारी क्रिएट कर दी है। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। एंड वीडियो पे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर देना यार, मेरी बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है। एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। आपको नेक्स्ट लेसन क्या चाहिए डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन कह रहा हूँ यार, कमेंट बॉक्स के नीचे कमेंट कर दीजिए, मैं नेक्स्ट वीडियो उसी के ऊपर ले आऊँगा। एंड आपके कमेंट के बेस पे ही मैं वीडियो बनाता हूँ। बस फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना था। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर देना जरूर से, एंड सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को ऑन कर लेना। बस मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में।